Hi everyone, welcome to Quant Study. जैसे कि आप जानते हैं, हम फ़िज़िक्स का ACCOUNTS ASSISTANT का फ़िज़िक्स पोर्शन कर रहे हैं और हमारा कंटिन्यूटी लेक्चर लाइट का चल रहा है जो आज कंप्लीट हो जाएगा। अराउंड अबाउट हमने 80 टू 90 परसेंट अपना फ़िज़िक्स का सिलेबस कंप्लीट कर लिया है और हार्डली एक या दो ही लेक्चर्स बचे हैं और आपका फ़िज़िक्स का सिलेबस पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आई होप आपने ये अच्छे से कवर कर लिया होगा, क्योंकि जितना हमने ये किया है ना सब एग्ज़ाम रेलिवेंट है, कुछ फालतू का नहीं किया। अगर आप इतना सा भी करके जाते हैं एग्ज़ाम्स में प्रिपेयर, तो आपको अगर फाइव या सिक्स क्वेश्चन जिसके आएँगे तो उसमें से आप थ्री या फोर क्वेश्चन तो डेफिनेटली अटैम्प्ट करके आएँगे, ये मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकती हूँ। ओके नो आज का हमारा अभी टॉपिक है मिरर फार्मूला। मिरर फार्मूला तो हमने लास्ट time में क्या किया था, कनकेव मिरर और कन्वेक्स मिरर की इमेज फॉर्मेशन देखी थी। वहाँ पे हमने इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बारे में पढ़ा था। उसी से मिरर फार्मूला डिराइव हुआ है, जिसका formula one by V plus one by U is equal to one by F. यहाँ पे वी क्या है, इमेज डिस्टेंस, यू क्या है, object distance, F is the focal length of the mirror. मुझे नहीं लगता कि अभी ये सब समझाने की ज़रूरत है, क्योंकि लास्ट लेक्चर्स में मैं ये कवर कर चुकी हूँ और जिसको ये समझ नहीं आ रहा वो पहले जाके लास्ट लेक्चर्स देख ले। देन मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या है, एच वाई एच डैश, ये या फिर हम इसे बोल सकते हैं माइनस वी वाई यू। यहाँ पे वी इमेज डिस्टेंस है, U is the object distance. ये मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला है, ये डायरेक्टली एग्जाम्स में आ सकते हैं। यह मैग्नीफिकेशन जो है कन्वेक्स मिरर की वो हमेशा पॉजिटिव होती है और जो कनकेव मिरर की वो पॉजिटिव या नेगेटिव कुछ भी हो सकती है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। देन आज का अ, अगला टॉपिक है refraction of light. Refraction of light क्या होती है, जब भी जो रे है लाइट की वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो थोड़ी सी बेंड हो जाती है। जो ये बेंडिंग है लाइट की, इसी को हम बोलते हैं रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। अभी यहाँ पे क्या है, ये एयर है मीडियम, और यहाँ पे मीडियम क्या है, ग्लास या फिर वाटर बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। तो यहाँ से जब ये रे दूसरे मीडियम में जा रही है तो ये बेंड हो रही है, इसी को रिफ्रैक्शन कहा गया है। देन लॉज क्या है रिफ्रैक्शन के, टू लॉज होते हैं इसके। नॉर्मल इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे दोनों सेम प्लेन पर लाई करते हैं। और सेकंड है sine I by sine R constant होता है, ये डायरेक्टली एग्जाम्स में आते हैं। आप यहाँ से देख सकते हैं जो इंसिडेंट रे है, नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे है, वो क्या है, सभी एक ही प्लेन पे हैं। और सेकेंड लॉ क्या था, sine I by sine R, ये कांस्टेंट था। ओके, देन इसके बाद कुछ फिनोमिना है जो रिफ्रैक्शन पे बेस हैं, वो क्या है, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स, सनसेट और सनराइज पे सन हमेशा हमें हॉरिजन पे दिखता है। इसका क्या मतलब हुआ, मान लो ये कोई माउंटेन है, हमें सन इस साइड दिख रहा है ऊपर, तो एक्चुअल में होता क्या है, ये यहाँ पे नहीं होता, यहाँ से थोड़ा नीचे होता है, तो लेकिन हमें ये ऊपर दिखाई देता है। ऐसा क्यों? क्यों ये जो फिनोमिना है ये रिफ्रैक्शन के कारण हमें इस तरह से दिखता है। और सेकंड इसके बाद क्या है, रिवर्स अपीयर शैलो। रिवर्स हमेशा हमें शैलो दिखाई देती है। हमने मैक्सिमम time देखा होगा जब भी कहीं रिवर में जाते हैं, यहाँ पे क्लियर पानी होता है, हमें बॉटम दिखाई देता है, तो वहाँ पानी ज़्यादा होता है, गहरा होता है, लेकिन हमें वो कम दिखाई देता है। तो ये किस फिनोमिना के कारण होता है? रिफ्रैक्शन के कारण। इसके बाद एक और फिनोमिना है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है ये किसमें शो होती है? जो डेजर्ट में हमें मिराज बनते हुए दिखते हैं, उसमें एयर बबल्स, ग्लास पेपर वेट, जो ग्लास पेपर वेट होता है ना, जो हम वेट रखते हैं पेपर्स के ऊपर, उस पर जो एयर बबल्स होते हैं वो हमें सिल्वरी कलर के दिखाई देते हैं। और इसके बाद स्पार्कलिंग ऑफ डायमंड, डायमंड जो चमकता है वो भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण ही ये प्रोसेस होते हैं। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। देन इसके बाद लेंसेज है। लेंसेज कितने टाइप के हैं? टू टाइप्स के हैं, convex lens and concave lens. Convex lens कैसे होते हैं? जो मिडल होता है वहाँ से बल्जेस आउट होते हैं, मतलब थिक होते हैं, और जो एंड्स होते हैं वहाँ से थिन होते हैं। जबकि जो कनकेव लेंस है वो सेंटर से थिन होता है और जो एंड्स हैं वहाँ से थिक होता है। कनकेव लेंस को हम डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं और कन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो डायरेक्टली एग्जाम्स में आता है। देन इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं image formation by these lenses. तो इसमें इमेज फॉर्मेशन है सबसे पहले कन्वेक्स लेंस की। इसमें क्या होता है, जब भी ऑब्जेक्ट हमारा ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में होता है तो हमारी इमेज जो है वो बिहाइंड द ऑब्जेक्ट बनती है और कैसी होती है, वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड। आप ये पॉइंट नोट करके रखें कि जो वर्चुअल इरेक्ट इमेज बनेगी वो सिर्फ इसी पॉइंट में बनेगी जब ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में होगा। बाकी सभी में इमेज जो है वो कैसी बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड। सेकंड जो इमेज फॉर्मेशन हुई है वो कैसे, जब ऑब्जेक्ट हमारा फोकस पे होता है तो इमेज हमारी इन्फिनिटी पे बनती है। आपको बस इतना ही याद रखना है। देन थर्ड इमेज फॉर्मेशन क्या थी, जब भी ऑब्जेक्ट हमारा फोकस और टू एफ के बीच में बनता है। यहाँ पर टू एफ क्या है हमें पता, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच के डिस्टेंस को हम फोकल लेंथ कहते हैं, और जब डबल फोकल लेंथ हो जाती है तब हम उसे टू एफ कहते हैं। तो यही पॉइंट यहाँ पे डिनोट किया गया है। जब भी इसके बीच में ऑब्जेक्ट होता है तो इमेज हमारी बनती है बियॉन्ड टू एफ, इससे पीछे बनती है, और वो कैसी होती है, रियल एंड इन्वर्टेड होती है, ऑब्जेक्ट से बड़ी होती है साथ में। इसके बाद इमेज फॉर्मेशन क्या है, जब भी हमारा ऑब्जेक्ट जो है टू एफ पे होता है, इमेज हमारी टू एफ पे बनती है, वो भी रियल इन्वर्टेड होती है एंड इसमें जो साइज़ जो है ऑब्जेक्ट और इमेज का साइज़ बिल्कुल सेम होता है। इसमें आप एक चीज़ ध्यान रखें, हम ऑब्जेक्ट को इस साइड मूव करवाते रहते हैं और जो इमेज है वो भी हमारी इस साइड बनती जाती है और वो कैसी होती जाती है, छोटी होती जाती है। देन इसके बाद नेक्स्ट इमेज फॉर्मेशन है, उसमें ऑब्जेक्ट हमारा टू एफ के बियॉन्ड है, टू एफ के पीछे है, तो इमेज हमारी टू एफ और एफ के बीच में बनेगी, एफ और टू एफ के बीच में बनेगी, रियल इन्वर्टेड होगी और ऑब्जेक्ट से छोटी होगी, डिमिनिश्ड होगी। अगर नेक्स्ट इमेज फॉर्मेशन है, अगर हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होगा तो इमेज हमारी कहाँ बनेगी, फोकस पर बनेगी और ये कैसी होगी, रियल इन्वर्टर हाईली डिमिनिश्ड, मतलब बहुत ज़्यादा छोटी होगी। तो कन्वेक्स लेंस की इमेज फॉर्मेशन बस इतनी ही थी। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं कनकेव लेंस की इमेज फॉर्मेशन और ये हमेशा डाइवर्जिंग लेंस है, यहाँ से आप देख सकते हैं, इसलिए हम इसे डाइवर्जिंग लेंस कहते थे क्योंकि इसमें जब लाइट आती है इसके पैरेलल में तो जो हमारी जो लाइट है यहाँ से डाइवर्ज हो जाती है, दूर चल जाती है, फैल जाती है और यहाँ पे जाके हमें ऐसा लगता है कि एफ टू से मीट होके वहाँ से डाइवर्ज हो रही है। इसमें फर्स्ट इमेज फॉर्मेशन क्या है, जब भी हमारा ऑब्जेक्ट जो है ऑप्टिकल सेंटर इन्फिनिटी के बीच में होगा तो हमारी इमेज कैसी बनेगी, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में इमेज बनेगी और वो कैसी होगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी। कनकेव लेंस में हमारी सारी इमेजें जितनी भी बनेंगी वो सारी की सारी वर्चुअल एंड इरेक्ट होंगी और ऑब्जेक्ट से छोटी होंगी। देन इसके बाद सेकंड क्या है पॉइंट, अगर हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होगा जो हमारी इमेज होगी वो फोकस पे बनेगी। इसमें बस दो ही इमेज फॉर्मेशन थी। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। देन इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक है लाइट का, वो क्या है, पावर। ऐसा यूनिट क्या होता है पावर का, डायोप्टर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देन इसके बाद पावर और कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, जब भी हमें किसी दो तीन लेंसेज का पावर को ऐड करना है तो हम सिंपली ऐड करते हैं। मतलब क्या है कि अगर हमें सिक्स पावर का सिक्स डायोप्टर का लेंस चाहिए तो अगर हमारे पास एग्जैक्टली सिक्स डायोप्टर का लेंस नहीं होगा तो हम सिंपली एक वन डायोप्टर का ले सकते हैं, प्लस टू डायोप्टर का, प्लस थ्री डायोप्टर का लेंस ले सकते हैं। इन सभी को ऐड करके सभी को मिला के हमारे पास सिक्स डायोप्टर का लेंस बन जाता है। मतलब हम इसे क्या करते हैं, सिंपली ऐड करते हैं। और ये जो हमें कंसेप्ट मिलता है ये कैमरा, माइक्रोस्कोप्स और टेलीस्कोप्स में हमें यही कंसेप्ट देखने को मिलता है। यहाँ से हम इसकी रेजोल्यूशन जो है बढ़ा सकते हैं किसी भी लेंस की। और इसके बाद ह्यूमन आई, ह्यूमन आई में क्या है, ये एक हम नेचुरल लेंस है, कन्वेक्स लेंस है जो हमारी आँखों में मिलता है। और ये इमेज कहाँ पे बनाता है, रियल इमेज बनाता है और कहाँ पे बनती है, रेटिना पे बनती है। और ये फोटोग्राफिक कैमरा की तरह एक्ट करता है। नॉर्मल रेंज क्या है विज़न की ह्यूमंस की, 25 सेंटीमीटर है। और कुछ डिफेक्ट्स भी होते हैं हमारे विज़न में जिसे हम जाके कभी भी ऑप्टिकल्स के पास जाते हैं, डॉक्टर्स के पास जाते हैं और वो करेक्ट करते हैं उसे स्पेक्स के साथ। जैसे एग्जांपल है यहाँ पे फर्स्ट डिफेक्ट क्या है, मायोपिया, जिसे हम शॉर्ट साइटेडनेस या नियर साइटेडनेस कह सकते हैं और इसे करेक्ट किया जाता है कनकेव लेंस से।
देन हाइपरमेट्रोपिया, जिसे लॉन्ग साइटेडनेस या फायर साइटेडनेस कहते हैं और इसे करेक्ट किया जाता है कन्वेक्स लेंस से। देन प्रेसबायोपिया, इसे करेक्ट किया जाता है बाईफोकल लेंस से। ये कुछ आ, कुछ डिफेक्ट्स हैं जो सिंपली एग्जाम्स में आते हैं कि इन्हें क्या कहा जाता है और इनका सेकंड नेम क्या है और इसे कैसे करेक्ट किया जाता है। देन इसके बाद एक और डिफेक्ट आता है एस्टिग्मेटिज्म, जिसे करेक्ट किया जाता है सिलिंड्रिकल लेंस से। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। हमने सब एग्जाम्स रेलिवेंट क्वेश्चंस किए हैं। ये मैंने आपको पहले भी कहा है कि अगर आप इतने से टॉपिक जो फिज़िक्स के हैं नाइन या टेन टेन और इलेवन लेक्चर्स होंगे, अगर आप सिर्फ इतने से करके जाते हैं और ये सभी लेक्चर फिफ्टीन या ट्वेंटी मिनट्स के होंगे और इससे कम भी हो सकते हैं, तो मतलब अगर ये सिंपली करके जाते हो तो अगर थ्री या फोर क्वेश्चन इसमें से आए हैं फिज़िक्स के तो मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ थ्री या फोर क्वेश्चन तो पक्का ही करके आएंगे उसमें से। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही था। इसी के साथ आपका लाइट चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद एक या दो लेक्चर्स बचे हैं और एक या दो लेक्चर्स में आपकी फ़िज़िक्स भी कंप्लीट हो जाएगी और अपनी तैयारी करते रहें। Okay, thank you so much.